Okay, fine. So good morning all of you. In last lecture we had seen about uh, the basics of photoelectric effect, the Coolidge tube experiment. तो आज इस सेशन में हम लोग बहुत डिटेल में स्टडी करने वाले हैं आइंस्टाइन्स इक्वेशन। आइंस्टाइन्स इक्वेशन को बहुत अच्छे से समझेंगे क्योंकि एक मैजिकल फॉर्मूला हमें मिलेगा जिससे हम एक ही बार में पाँच मिनट में थर्टी सिक्स टाइप्स ऑफ एमसीक्यूज कर सकते हैं। Five minute thirty six types of MCQs complete करूंगा, ठीक है? यस बेटा, प्लीज कम फास्ट। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। आइंस्टाइन्स इक्वेशन क्या दिखाता है? आइंस्टाइन्स इक्वेशन हमें ये दिखाता है कि भाई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में एनर्जी कंजर्वेशन कैसे होता है, ठीक है। तो अगर हम, यस बेटा प्लीज कम, तो अगर हम किसी फोटोन को इंसिडेंट करेंगे किसके ऊपर? एक फोटो सेंसिटिव सरफेस के ऊपर। तो इस तरह से फोटोन आया था, क्या कर रहा था? नॉक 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 करेगा। तो इलेक्ट्रॉन क्या मांगेगा? एनर्जी। इसको बोलेगा मेरी एनर्जी कितनी है? वर्क फंक्शन जितनी। अगर आप मुझे वर्क फंक्शन जितनी एनर्जी दोगे तो हम बाहर आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो ये जो फोटोन है अगर उसकी एनर्जी एग्जैक्टली वर्क फंक्शन जितनी होती है तो इलेक्ट्रॉन सरफेस को छोड़ता है, ठीक है, हम लोग ने ये देखा था। अगर उससे ज्यादा हुई तो बाहर भी आएगा और भागेगा भी, काइनेटिक एनर्जी भी पजेस करेगा, ठीक है। तो इसी को बहुत सिंपल फॉर्म में आइंस्टाइन ने समझाया था, बहुत ही सिंपल फॉर्म में। क्या कि इनकमिंग की जो एनर्जी है, मान लो एच न्यू है, ठीक है, इसकी प्री डिफाइंड एक एनर्जी है जो मिनिमम इतनी तो सप्लाई करनी पड़ेगी, उसको हम वर्क फंक्शन कहते हैं, ठीक है। तो ये एच न्यू जो आप सप्लाई करोगे वो दो जगह पे जाएगा, एक फाइव प्लस बाकी जो बचेगी उससे क्या मिलेगी? Maximum kinetic energy. इसको गलत साबित करने के लिए हाथ पैर क्या ना धो के पीछे पड़ गए थे। कौन? Millikan. Millikan oil drop experiment सुना होगा आपने, बस वही अंकल थे। तो ना धो के पीछे पड़ गए कि भाई तू गलत कह रहा है। और उनने स्पेसिफिक चार्ज, एक जो मैं आपको एक ग्राफ बताऊंगा उसके अंदर एक स्लोप ढूंढने की कोशिश की और उससे ये प्रूव करने की कोशिश की कि प्लैंक कांस्टेंट आइंस्टाइन के हिसाब से गलत आएगा, लेकिन सही आ गया। प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू एग्जैक्ट वो आ गई जो एग्जैक्टली थी। तो आइंस्टाइन को गलत प्रूव करने के चक्कर में उन्होंने सही प्रूव कर दिया एंड तब से मिलिकन का जो एक्सपेरिमेंट था वो प्रूफ माना जाता है कि आइंस्टाइन सही था। इसलिए जो बंदा सही काम करे उसके टांग नहीं खींचनी चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए, राइट। बट ठीक है, साइंटिफिक कम्युनिटी होती इसी वजह से कि हर चीज को प्रूव करे उसके बाद ही एक्सेप्ट करे, ठीक है। तो है ना, वो लेफ्ट तो होना ही चाहिए, गवर्नमेंट के सामने लेफ्ट तो होना ही चाहिए, राइट। तो क्रिटिसिज्म होना ही चाहिए हमेशा, उससे हमेशा ग्रोथ होता है, बट पॉजिटिव क्रिटिसिज्म होना चाहिए, राइट। चलिए, तो आइंस्टाइन ने बहुत ही सिंपल सी इक्वेशन दी थी कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की, कि भाई जो भी एनर्जी लेकर फोटोन आएगा उससे पहला खर्चा क्या करेगा, वर्क फंक्शन को सेटिस्फाई करेगा और उसके बाद मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी देगा। क्या मैं इस एच न्यू को अलग तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं? यस। क्या मैं इस फाई को बहुत सारे डिफरेंट तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूं? यस। और मैं इस काइनेटिक एनर्जी को भी बहुत सारे अलग-अलग टाइप से रिप्रेजेंट कर सकता हूं। तो यहीं से एक मेरा जो फॉर्मूला बनेगा जो मैं मल्टीपल तरीके से आपको बताऊंगा, ये 36 एमसीक्यूज इन 5 मिनट की ट्रिक। तो यहां से होने वाला क्या है, सी we had seen that कि भाई हमने फॉर्मूला देखा भाई H nu is equals to क्या था, फाई प्लस काइनेटिक एनर्जी की मैक्स वैल्यू, ठीक है। क्या मैं एच न्यू को एनर्जी ऑफ इंसिडेंट फोटोन कह सकता हूं? यस। क्या मैं एच न्यू को एच सी बाय लैम्बडा कह सकता हूं? यस। क्या मैं वर्क फंक्शन को एच न्यू नॉट कह सकता हूं? यस। क्या इसको मैं H C by lambda naught कह सकता हूं? यस। क्या मैं काइनेटिक एनर्जी को हाफ एम वी मैक्सिमम का स्क्वायर कह सकता हूं? यस। क्या मैं काइनेटिक एनर्जी को पी मैक्सिमम का स्क्वायर बाई टू एम कह सकता हूं? Yes. And last but not the least, मैं इसको ई वी नॉट भी कहूंगा। सर ये ई वी नॉट क्या? V naught is called stopping potential. मैं इस स्टॉपिंग पोटेंशियल पे थोड़ी देर में आ रहा हूं, ठीक है। और बट उसके भी पहले मैं आपको ये 36 एमसीक्यू ट्रिक देता हूं, ये स्टॉपिंग पोटेंशियल बहुत डिटेल में पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है, डोंट वरी एट ऑल। तो अभी क्वेश्चन कैसे आएगा, सी पहला क्वेश्चन मैं बना रहा हूं कि if a photon of frequency nu incident on a metal plate having work function phi, what will be the kinetic energy of emitted electron? हो गया first question. The photon with frequency nu incident on a metal plate with a work function phi, then what would be the maximum velocity of emitted electron? Second question हो गया। वैसे ही हो गए कितने, चार क्वेश्चन। फिर मैं पूछूंगा what is momentum of emitted electron, फिर मैं पूछूंगा what is the stopping potential needed to stop that electron, ठीक है। तो ये एक इसके साथ, एक इसके साथ, चार। अभी मैं बोलूंगा फाइव नहीं दूंगा। When a photon with frequency nu incident on a metal surface having threshold frequency nu naught, now I will not give phi, I will give nu naught. तो आप कॉम्बिनेशन करोगे ना, तो एक के साथ यहां पे चार आ रहे हैं, इसके साथ और चार, आठ और चार बारह, मतलब एक के साथ बारह इक्वेशन बन रहे हैं। वैसे तीन है, सोच लो कितने हुए, छत्तीस हुए कि नहीं? पांच मिनट क्या, दो मिनट में छत्तीस एमसीक्यू, ठीक है। If you remember this equation, you can make n number of questions through this by changing the values. Yes or no? जैसे मेरे को ये लेना है, चलो मैं चाहता हूं मैं ये यूज करूं, ये ठीक है, तो मैं क्या क्वेश्चन फ्रेम करूंगा? The photon having wavelength lambda incidents on a metal surface having threshold frequency nu naught, then what would be the stopping potential needed to stop the emitted electron? समझ में आया कि नहीं? If the photon having frequency, sorry, wavelength lambda emit the electron for which the stopping potential needed is nu naught, then what would be the threshold frequency of that metal? Unknown ये भी हो सकता है, जरूरत नहीं हर बार अननोन यही होगा। ठीक है, तो उस 36 के अंदर भी तीन जो आपके वो है, क्या कह सकते हो उसे, कंपोनेंट ऑफ इक्वेशंस है, उसमें से कोई भी चेंज हो सकता है, कोई भी अननोन हो सकता है। ठीक है, तो मल्टीप्लाई बाय 3, इतने और एमसीक्यूज हो गए, बेटा समझ में आया कि नहीं? ठीक है, तो वो कुछ भी अननोन करके पूछ सकते। तो इसके ही इतने सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। आप वेराइटी ऑफ बुक्स देख लो, आप वेराइटी ऑफ मटेरियल देख लो, आपको इस इक्वेशंस के पेट भर के क्वेश्चन मिलेंगे। ठीक है, तो बहुत सारे क्वेश्चन पड़े हुए हैं और हम आज बहुत सारे क्वेश्चन इसके सॉल्व भी करेंगे। ठीक है, so understanding this equation is very important as far as photoelectric effect is concern. ठीक है बेटा, समझ में आया ये सबको? ओके, तो अभी आगे बढ़ते हैं, फिर आराम से लिखते हैं। चलो, स्टॉपिंग पोटेंशियल समझने के लिए कल वाली सर्किट क्या सबको आ रही है? अच्छे से आ गई? कल वाली आपको, अ, जो फिगर था, डायग्राम तो याद है? यस। चलो एक बार और हम लोग इसको रीड्रॉ करते हैं। फाइन। तो सबसे पहले क्या था? ग्लास ट्यूब। ग्लास ट्यूब के अंदर यहाँ पर क्वार्ट्ज विंडो थी। क्वार्ट्ज विंडो के अंदर यहाँ पर हमने क्या रखा हुआ था? फोटोसेंसिटिव प्लेट्स। इसको हम एमीटर प्लेट कैथोड सी कहते थे, इसको एनोड ए कहते थे। This was collector plate, जो क्या कलेक्ट करता था? इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, फिर हम लोग ने क्या किया, एक यहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेज इंसिडेंट की किस पे, तभी इलेक्ट्रॉन्स बाहर आए। ठीक है, और यहाँ से कनेक्शन हमने बाहर दिया हुआ था ऐसे, है ना, इस तरह से। और यहाँ पर कम्यूटेटर स्विच थी जिसको ऐसे क्रॉस करके ऐसे किया था हमने, राइट। और यहाँ पर उसके कनेक्शन थे, मिडल कनेक्शन, जिसको ऊपर टक नीचे टक कर सकते थे। ऊपर टक करोगे तो इससे कनेक्शन होगा, ये पॉजिटिव वो नेगेटिव होगा, नीचे टक करोगे तो पोलैरिटी रिवर्स हो जाएगी। ठीक है, तो इस टाइप के स्विच थी, बताया था मैंने कल। फाइन। अब यहां से हमने जब इसको बाहर निकाला था तो यहां पर आपको एमीटर दिखा था एक, और यहां पर हमने क्या रखा था? Volt meter. उसके बाद नीचे जो सर्किट थी उसमें क्या था? रियोस्टेट। यहां पर बैटरी थी, इसको कनेक्ट कर दिया था, और यहां से जो कनेक्शन था वो वेरिएबल रेजिस्टर पे लेके गए थे। ठीक है, अब बच्चों ध्यान देना, यहां से जो भी अल्ट्रावायलेट रेज आ रही है वो जो इलेक्ट्रॉन निकाल रही है, बट ऑब्वियसली ये जो इलेक्ट्रॉन्स है they are having some kinetic energy. तो तो with that kinetic energy they will enter in this plate and they will flow through circuit. ठीक है, अब होगा क्या कि ये क-, जितने भी काइनेटिक एनर्जी लेकर आ रहे थे, ठीक है, अगर ये करंट को मैं जीरो कर दूं कैसे भी करके, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, बैटरी में रिवर्स वोल्टेज सप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन खाली डरता नेगेटिव पोटेंशियल से, इलेक्ट्रॉन स्टॉप नहीं होगा unless and until you are not providing a negative potential to it. तो हम यहाँ पे बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, है ना, जिससे होगा क्या कि इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को मुझे स्टॉप करना है, लेकिन अगर वो बहुत काइनेटिक एनर्जी लेके आएगा तो बैटरी की भी नहीं सुनेगा, वो घुस जाएगा अंदर और करंट फ्लो करवाएगा। तो हमें क्या करना है, एक ऐसी वैल्यू धीरे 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 सेट करनी है नेगेटिव पोटेंशियल की, कि एक ऐसा पॉइंट आए कि तेरा ये जो करंट है वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए। क्या हो जाए, जीरो हो जाए। So the value of this potential when the current inside circuit becomes zero, that is called stopping potential. समझ में आया? It stops all the electrons to flow. Clear है? फाइन। तो जब हम इसको ये रिवर्स पोटेंशियल देंगे तो वो पोटेंशियल की वजह से उसे कुछ एनर्जी मिलेगी और वो एनर्जी काइनेटिक एनर्जी को बैलेंस कर लेगी। Since you have seen this formula in your standard 10 या ग्रेड 10 में आपने ये, ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, voltage is equals to work done per unit charge. क्या पढ़ा आप लोग ने? यस। तो क्या मैं कह सकता हूँ work done is equals to charge into voltage, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के चार्ज को हम ई कहते हैं। यहाँ पर ये वी से मल्टीप्लाई होके क्या वर्क डन दे रहा है? यस, उसी को मैंने काइनेटिक एनर्जी से कंपेयर किया था पिछले इक्वेशन में, ध्यान दो। यहाँ पर मैंने ई वी नॉट लिखा था, this not stands for stopping, समझ में आया? तो वी जब we not बनता है that becomes a stopping potential. तो वो स्टॉपिंग पोटेंशियल एग्जैक्टली अगर काइनेटिक एनर्जी के इक्वल हो गया, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के इक्वल हो गया, तो सारे इलेक्ट्रॉन को वो क्या कर देगा, स्टॉप कर देगा। वो इतना कैपेबल है कि इलेक्ट्रॉन को स्टॉप कर दे। और जब इलेक्ट्रॉन स्टॉप हो जाएगा तो तुम्हारा करंट भी फ्लो होना बंद हो जाएगा। तो तुम्हारे सर्किट के अंदर जो करंट है वो क्या हो जाएगा, जीरो। क्लियर है? तो ये करंट जब आपका जीरो होगा उस वक्त वाले वोल्टेज को ही हम क्या कहेंगे, स्टॉपिंग पोटेंशियल। बेटा समझ में आया सबको? इजी है, ठीक है। तो ये circuit is very important for defining stopping potential. तो यहां पर ये करंट जीरो हो जाता है। अब हम नेक्स्ट पार्ट में समझेंगे कि भाई इंटेंसिटी ऑफ फोटोन पर क्या-क्या डिपेंडेबल्स है and what do you mean by intensity, क्योंकि ये वर्ड को हम Modern Physics में उस तरह से नहीं समझेंगे जिस तरह से ये वर्ड का डेफिनेशन है। For example, if I am talking about intensity, increasing intensity, तो अब आपको ये लगेगा कि मैं कुछ एनर्जी बढ़ाने की बात कर रहा हूँ, ठीक है, यस और हमारे दिमाग में इंटेंसिटी का डेफिनेशन तो यही आता है कि एनर्जी बढ़ा दिया, लेकिन since we are studying quantum physics, We are not studying mechanics और इलेक्ट्रोडायनामिक्स, हम क्या पढ़ रहे हैं? क्वांटम फिजिक्स। तो यहाँ पे इंटेंसिटी का मीनिंग भी थोड़ा डिफरेंट है, समझना ध्यान से। जब मैं आज के बाद कभी भी ऐसा कहूँगा Modern Physics में कि I am increasing intensity, that means I am increasing number of photons. क्या बढ़ा रहा हूँ मैं बोलो? Number of photons. तो यहाँ पर मैं दो चीजें डिफाइन करना चाहूँगा। One, the quality of photons, second the quantity of photons. Quality of photon बढ़ाना मतलब, याद करो कल हमने बहुत सारे फोटॉन्स ड्रॉ किए थे, राइट? मैं वापस एक दो ड्रॉ करके देता हूँ। जैसे ये एक फोटॉन है, ठीक है, और दूसरा एक रेड कलर का फोटॉन ले लेते हैं, ठीक है, ये रेड कलर का फोटॉन। तो इसकी फ्रीक्वेंसी हाई है, इसकी फ्रीक्वेंसी लो है, इसके पैकेट में ज्यादा एनर्जी स्टोर है, इसके पैकेट में कम एनर्जी स्टोर है। तो if, if I, I say I am increasing the quality of photon, I am increasing the quality of photon, that means that is possible only by increasing frequency. मैं फोटॉन की क्वालिटी बढ़ा रहा हूँ, समझ में आया? तो मैं फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करके बढ़ाऊँगा। और जब मैं ऐसा कहूँ आपको कि I am increasing intensity, मतलब I am increasing quantity of photons, तो इंटेंसिटी का मतलब क्या होगा? यहाँ पर एनर्जी नहीं है, ध्यान रखना। अगर एनर्जी होता तो फ्रीक्वेंसी से बढ़ता। इंटेंसिटी बढ़ाने से आप नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाओगे। क्या बढ़ाओगे बोलो? Number of photons. अब देखना, एक चीज मैं आपको बताऊँ कि जैसे फॉर एग्जांपल कोई लाइट सोर्स है, मान लो कोई भी लाइट सोर्स है, ठीक है, उस लाइट सोर्स के अंदर से बहुत सारे फोटॉन्स बाहर आ रहे हैं। अब मैंने उस पर एक खिड़की लगा दी, ठीक है, मैं खिड़की को धीरे धीरे ऐसे खोलूँगा तो क्या होगा? फोटॉन्स बढ़ेंगे, ज्यादा आएँगे, यस और नो? तो एक तो ये तरीका है कि एक्सपोजर कम ज्यादा करो, फोटॉन्स ज्यादा कम होंगे। दूसरा एक तरीका है कि लाइट के बहुत नजदीक जाओ या दूर जाओ, तो नंबर ऑफ फोटॉन जो यूनिट एरिया पे रिसीव हो रहा है उसकी वैल्यू के अंदर भी डिफरेंस आएगा, यस और नो? नजदीक जाओगे तो क्या होगा? बट ऑब्वियसली बढ़ेगा, ठीक है, और दूर जाओगे तो कम होगा। तो इंटेंसिटी, अब से इंटेंसिटी का मतलब क्या होगा बोलो? Intensity means number of photons. क्या है बोलो? नंबर ऑफ फोटॉन्स, ठीक है। नंबर ऑफ फोटॉन्स को अगर आप इंक्रीज करोगे तो उसके डिपेंडेबल्स कौन है? सिंपल सी बात है, तू 10 फोटोन डाल रहा था तो 10 इलेक्ट्रॉन निकले थे, तू 100 फोटोन डालेगा तो 100 इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। तो इसके डिपेंडेबल है फोटो इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि अगर फोटोन जितना आया उसके हिसाब से तो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। अगर फोटोन 10 आया तो इलेक्ट्रॉन 10 निकलेंगे, अगर फोटोन 100 आए इलेक्ट्रॉन 100 निकलेंगे, 100 निकलेंगे, यस और नो? तो यहाँ पर क्या मैं ये कह सकता हूँ कि नंबर ऑफ फोटॉन्स पे डिपेंडेबल है नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स।
और नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स जितना ज्यादा होगा तो Q equal to N E, charge ज्यादा हुआ, चार्ज ज्यादा हो तो क्या करंट ज्यादा होगा? यस। तो इसके ऊपर डिपेंडेंट है फोटो करंट। क्या डिपेंडेंट है? Photo current. तो जब भी मैं इंटेंसिटी बढ़ाऊँगा ना तो आपके दिमाग में ये पूरा चक्कर चल जाना चाहिए कि फोटोन बढ़े फोटो इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे, फोटो इलेक्ट्रॉन बढ़े चार्ज बढ़ेगा, चार्ज बढ़ा करंट बढ़ेगा। बेटा समझ में आया? ठीक है। तो while increasing intensity will increase photons, that will meanwhile increase photoelectrons, that will again increase photo current. तो करंट कोई फर्क पड़ता है इंटेंसिटी बढ़ाने से, याद रखना, काइनेटिक एनर्जी को फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है। तो सिंपल सी बात है, <clears throat> जो मैंने कल आम तोड़ने वाला एग्जांपल दिया था, है ना, थर्मोकोल बॉल से आम तोड़ रहे हो, तो अब उस आम की कैपेसिटी होनी, उस, अ, थर्मोकोल बॉल की कैपेसिटी है ही नहीं आम तोड़ने की, ठीक है, तो तू हजार दे दे कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसा है कि तू इंटेंसिटी कितनी भी बढ़ा दे, अगर फोटोन की औकात नहीं है ना फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कराने की, तो तू कुछ भी कर ले, यहाँ से कुछ नहीं निकलने वाला। तू पांच लाख डाल दे, कुछ नहीं होगा। समझ में आया? ठीक है। तो सबसे पहले फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कराने के लिए बहुत जरूरी है कि तेरी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड से ज्यादा होनी चाहिए। ये तो सबसे प्राइम चीज है। ये सारा डिस्कशन तब होगा जब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो रहा है। समझ में आया कि नहीं? अब वो लोग क्या करेंगे, आपको इसमें फंसाएँगे, वो फ्रीक्वेंसी ऐसी देंगे जो थ्रेशोल्ड से कम होगी <clears throat> और लिखेंगे हाँ while increasing intensity what is going to happen, अरे कुछ नहीं होगा, चला थ्रेशोल्ड तेरी देख कहाँ है और तू देख क्या रहा है, समझ में आया? और तुम क्या सोचोगे, हाँ इंटेंसिटी, सर ने बोला था इंटेंसिटी मतलब फोटॉन्स, फोटॉन्स मतलब फोटो इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन मतलब करंट, करंट बढ़ेगा, खत्म। अरे भाई देख तो सही, राइट, साला हो रहा है कि नहीं। मैं तो बोला पाँच थर्मोकोल बॉल मारोगे पाँच कैरी गिरेगी, <laughs> अरे नहीं गिरेगी। समझ में आया कि नहीं? तो ये बहुत जरूरी है कि आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए वाइल रीडिंग द क्वेश्चन, ठीक है, क्योंकि Modern Physics के अंदर ज्यादा से ज्यादा स्टेटमेंट्स में फंसाएँगे आपको, ठीक है, और वहाँ फंसना नहीं है, हर चीज को अच्छे से पढ़ के फिर ही आंसर करना है, ठीक है। तो ये सारा डिस्कशन तभी आता है जब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो रहा है, and for that the frequency must be more than threshold frequency and wavelength equal to और लेस देन, इक्वल टू होगा तो भी होगा, ठीक है, इक्वल टू और लेस देन दोनों चलेगा, ठीक है बेटा, डन है, फाइन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज है frequency of photons and its dependables. अब चलिए देखते हैं फ्रीक्वेंसी से क्या होना है। <clears throat> तो तेरा ये वाला फोटोन था, ठीक है, ये कुछ दे रहा था, मैंने इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा के चेंज कर दिया, ठीक है, थोड़ी हाई फ्रीक्वेंसी कर दी, तो आप खुद सोचो क्या होगा। तो सबसे पहले तो जब आप इसका एच न्यू वन जितनी एनर्जी दी थी, इसको एच न्यू टू जितनी एनर्जी दे रहे हो, ठीक है, this is equals to five, that is equals to five plus plus K max one, this is K max two.
ठीक है, अब मान लो सेम मटेरियल को दे रहे हैं तो उसका वर्क फंक्शन कैसा होगा? सेम, वेरी गुड। तो अभी अगर तेरा वर्क फंक्शन सेम है तो बट ऑब्वियसली अगर तू मान ले यहाँ पर टेन यूनिट्स दे रहा है और यहाँ पर तेरा टू ईवीए है, तो टेन ईवी दे रहा है, टू ईवीए है, तो ये कितना होगा? एट ईवी। बहुत सिंपल सी बात है। और अगर यहाँ पे तूने टेन को इंक्रीज करके ट्वेल्व ईवी कर दिया तो इसको तो टू ईवी चाहिए भाई, है ना। कल मैंने बताया तो सैलरी वाला एग्जांपल दिया था, यस और नो। तो जो तेरा के एम टू आएगा उससे सीधा क्या होने वाला है यहाँ पर? टेन ईवी। इसका मतलब ये दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी लेगा, तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है उसके कंपेरिजन इसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है। अब सिंपल सी बात है, अरे काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है तो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मूला के लाइन में सभी चेंज होंगे। अगर ये बढ़ रही है मतलब ये सभी बढ़ रहा है, यस और नो। तो सोच लो फ्रीक्वेंसी के डिपेंडेबल इतने लोग हैं, काइनेटिक बढ़ी वेलोसिटी बढ़ेगी, मोमेंटम बढ़ेगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि तेरा इलेक्ट्रॉन ज्यादा एनर्जी लेके आ रहा है, ज्यादा एनर्जी लेके आ रहा है तो स्टॉप करने के लिए नेगेटिव पोटेंशियल भी हाई होना चाहिए। अब स्टॉपिंग पोटेंशियल में बच्चे एक चीज से भी फंसते हैं, जैसे स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू हमेशा नेगेटिव होती है, ठीक है, तो हम हमेशा यही पढ़ते हैं कि minus ten is less than minus five, अगर नंबर के फॉर्म में देखा जाए, है ना। अगर मैं आपको सौ वोल्ट दूं और मैं आपको माइनस हंड्रेड वोल्ट दूं तो आपको माइनस हंड्रेड वोल्ट तो कुछ भी नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा ना, करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? तो, तो बहुत कम नहीं होता, नहीं। सुनो ध्यान से, सी अगर आप पॉजिटिव हंड्रेड वोल्ट दे रहे हो अपने आप को तो आपकी बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और उस हंड्रेड वोल्ट के पोटेंशियल की औकात अनुसार बहुत सारे इलेक्ट्रॉन जाएँगे उतनी ताकत से, यस और नो। और आप माइनस हंड्रेड वोल्ट देंगे तो आपकी बॉडी में इलेक्ट्रॉन एंटर होंगे, बस यही फर्क होता है। Plus potential minus potential, magnitude देखना है हमेशा। हंड्रेड वोल्ट इतना ही डेंजरस है जितना माइनस हंड्रेड है, माइनस हंड्रेड उतना ही डेंजरस है जितना प्लस हंड्रेड है। समझ में आया कि नहीं बेटा? आपकी बॉडी को सिर्फ क्या फर्क पड़ेगा, एक देने से इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहे थे, दूसरे देने से इलेक्ट्रॉन अंदर जाएँगे, और हमारी बॉडी को नहीं पता कौन जा रहा है कौन आ रहा है, उसको खाली ये पता चलेगा कुछ हो रहा है। समझ में आया कि नहीं? तो अगर आपने माइनस हंड्रेड भी दे दिया तो भी करंट लगना ही है, प्लस हंड्रेड दे दिया तो भी करंट लगना ही है। तो यहाँ पर पोटेंशियल जो है, ठीक है, उसको हमेशा विथ रिस्पेक्ट टू समथिंग नापा जाता है, जिसको हम कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, जिसको हम कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। मान लो हम रेफरेंस ले लेते हैं जीरो, हम रेफरेंस ले लेते हैं जीरो। तो अगर मैं ऐसा कह दूँ कि ये जीरो वोल्ट है, ये माइनस हंड्रेड वोल्ट है, तो इस बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस सौ वोल्ट ही है।
यस और नो? और अगर मैं ये कह दूं कि ये 100 वोल्ट है, ये जीरो है, तो भी बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस 100 वोल्ट ही है। समझ में आया कि नहीं? ठीक है, तो याद रखना कि अगर नेगेटिव फोर दे रहे हो तो उसकी ताकत ज्यादा है रोकने की, नेगेटिव वन से, नेगेटिव टू से। फिर ये मत सोचना minus one is greater than minus six. बेटा समझ में आया कि नहीं? क्योंकि कई बार क्या बच्चा इसमें भी कंफ्यूज हो जाता है, उसको लगता है हाँ भाई मैं नंबर लाइन तो पढ़ा हूं, minus six is less than minus four और माइनस टू। तो क्वेश्चन क्या पूछेंगे ये लोग कि एक फोटोन ऐसा था जिसका इंसिडेंट होने से इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए माइनस सिक्स देना पड़ा, दूसरा फोटोन ऐसा था जिसके इंसिडेंट होने से रोकने के लिए माइनस फोर देना पड़ा, किसकी ताकत ज्यादा होगी? माइनस सिक्स वाले की, याद रखना, ठीक है, इसमें भी फंसोगे नहीं। तो ये नंबर के तरीके मेरे को एक्सपीरियंस है बच्चों की मिस्टेक्स के, इसलिए आप बताता चलता हूँ क्लासरूम में, ये मिस्टेक्स भी होती है, ठीक है। तो माइनस सिक्स पूछे, माइनस एट पूछे, माइनस टेन पूछे, तो जितना ज्यादा हायर मैग्नीट्यूड है उतना ज्यादा ताकत उसके अंदर होगी, समझ के चलना ये, ठीक है बेटा, डन है, फाइन। तो इसमें मत फंसना, ठीक है। चलिए, यस बेटा। बेटा वायलेट की एनर्जी ज्यादा होगी ना, अगर इसकी फ्रीक्वेंसी हाई है तो एनर्जी ज्यादा होगी ना। रेड वाला मैंने क्यों ड्रॉ किया? कम पैकेट है, कम एनर्जी वाला पैकेट है, तो उसको इंडिकेट भी मैंने कम से किया, ठीक है। यस एग्जैक्टली, जो आप फोटोन सप्लाई कर रहे हो उसकी वैल्यू ही कम है, ठीक है। इसी वजह से हम मैं क्वालिटी चेंज की, क्या चेंज किया हमने? क्वालिटी। पीछे इंटेंसिटी में क्या चेंज किया था? Quantity. What do you by quantity, what do by quality? Frequency, wavelength, जो बोलना है, एनर्जी, जो बोलना है बोलो। क्वांटिटी, क्वालिटी चेंज करना मतलब ये सब चेंज करना, तुमने सोर्स ही चेंज कर दिया। साला पहले विजिबल दे रहे थे, अब यूवी दे रहे, अब यूवी के फोटोन हाई एनर्जी लेके आते हैं, यस और नो? तो वो जितनी हाई एनर्जी से इंसिडेंट होंगे उतने ही ज्यादा एनर्जी से इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, जितने ज्यादा एनर्जी से इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा उसको स्टॉप करने के लिए ज्यादा पोटेंशियल देना पड़ेगा नेगेटिव में, नेगेटिव में, यस और नो? बेटा समझ में आया? और अगर एनर्जी ज्यादा है तो वेलोसिटी ज्यादा होगी, मोमेंटम ज्यादा होगा। तो आपको जो आइंस्टाइन इक्वेशन मैंने याद रखा है ना सेगमेंट्स में, उसको उस तरह से दिमाग में छाप लो एकदम मस्त, ठीक है। इंटेंसिटी को अलग ही रखो कोने में, इंटेंसिटी मतलब number of photon, number of photo electrons, photo current, खत्म। फ्रीक्वेंसी मतलब इस साइड का पूरा group, kinetic energy, velocity, momentum and स्टॉपिंग पोटेंशियल। बेटा क्लियर है? You can sit. Okay, ठीक है, नेक्स्ट। <clears throat> तो यहाँ पर frequency of photon and it's dependable, चलो बताओ क्या क्या चेंज होगा। तो ऑन फ्रीक्वेंसी क्या क्या डिपेंड करता है? Frequency means quality of photon, ये आपको कोई बुक में नहीं मिलेगा तो अपने ऐसे याद रख रहे, ठीक है। क्वालिटी ऑफ फोटोन, ठीक है। क्वालिटी ऑफ फोटोन में मतलब क्या क्या चेंज होगा बोलो? काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम वाली, और वेलोसिटी और मोमेंटम एंड स्टॉपिंग पोटेंशियल। बेटा इंटेंसिटी फ्रीक्वेंसी सबको क्लियर हो गया दोनों, ठीक है, ओके। अब हम देखने वाले हैं ग्राफ्स। हाँ चलो, पहला ग्राफ है इंटेंसिटी वर्सेस स्टॉपिंग पोटेंशियल का। तो देखो intensity, oh, not stopping potential, intensity versus photo current पहले ले लेते हैं, क्योंकि इंटेंसिटी का स्टॉपिंग पोटेंशियल से कोई लेना देना नहीं है। फोटो करंट ले लेते हैं, टाइपिंग एरर है। फोटो करंट और इंटेंसिटी डायरेक्ट रिलेशन में, फोटो करंट और इंटेंसिटी डायरेक्ट रिलेशन में, तू इधर से बढ़ा उधर से निकलेंगे, तूने 10 के 20 के इधर से 20 निकलेंगे, करंट सीधा उधर 20 के हिसाब से आएगा, यस और नो, ठीक है। तो इसका जो ग्राफ है बेटा वो कैसे हम ड्रॉ करेंगे? स्ट्रेट लाइन आएगा। कैसा आएगा ये? स्ट्रेट लाइन, याद रखना। This is the first graph. यहाँ पे हम ले लेते हैं, अ, इंटेंसिटी और यहाँ पे हम ले लेंगे फोटो करंट, ठीक है। और तेरी जो इंटेंसिटी वर्सेस फोटो करंट का ग्राफ होगा अपना स्ट्रेट लाइन, ठीक है, सीधा direct relation, it is in direct proportion, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है बेटा, डन है। चलो आगे बढ़ते हैं, next photo current versus stopping potential. चलो अब इसका थोड़ा हम लोग रिलेशन देखेंगे कैसे करना है। इसमें दो टाइप है actually, constant frequency and variable intensity. अब मैं फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखने वाला हूं, इंटेंसिटी को वेरिएबल करूंगा, तो पे योर अटेंशन। अब हम लोग इस ग्राफ को प्लॉट करेंगे जिसमें वाई एक्सिस पर हम लेने वाले हैं फोटो करंट, ठीक है, एक्स एक्सिस पर हम लोग लेने वाले हैं पोटेंशियल, हाँ स्टॉपिंग पोटेंशियल पीछे होगा नेगेटिव, तो ये पोटेंशियल की लाइन है और ये नेगेटिव वाले जो है वो है स्टॉपिंग पोटेंशियल, नेगेटिव होते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसको हम रिटार्डिंग पोटेंशियल भी कहते हैं। क्या कहते हैं?
ठीक है, ये इसको एनोड पोटेंशियल भी कहा जाता है, पोटेंशियल ऑफ एन एनोड, क्योंकि उस साइड वाले को दिया था ना प्लेट को। ठीक है, चलिए अभी देखना ध्यान से सभी। क्या मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर क्या वैल्यू जो होगी वो लेसर होगी? माइनस वन, मान ले इसको माइनस टू, इसको माइनस थ्री कह देते हैं, है ना। इसको हम, अ, we not one कह देते हैं, इसको we not to, इसको we not three. ठीक है, चल अभी मान ले कि मैंने तेरे एक्सपेरिमेंटल सेटअप में स्टॉपिंग पोटेंशियल को सेट करके रखा है, तो क्या वो कोई भी करंट फ्लो होने देगा? नहीं। तेरा ग्राफ कहाँ होगा अभी? तेरा ग्राफ अभी यहाँ पे। करंट फ्लो क्या है? जीरो। क्यों? क्योंकि मैंने वोल्टेज क्या सेट करके रखा है? Stopping potential. इलेक्ट्रॉन बेचारे ट्राई कर रहे हैं लेकिन आने ही नहीं देगा, वो काइनेटिक एनर्जी को बैलेंस करके बैठा है। ठीक है, अब जैसा मैंने थोड़ा ढील दिया, मान लीजिए माइनस टू वोल्ट था, मैंने किया माइनस वन पॉइंट एट, तो थोड़े थोड़े इलेक्ट्रॉन आना स्टार्ट होगा, समझ में आया? तो थोड़ा थोड़ा करंट आना स्टार्ट होगा। ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा करंट आना स्टार्ट होगा तो ये ग्राफ थोड़ा थोड़ा बढ़ना स्टार्ट करेगा ऐसे। ठीक है, अब मैंने और कम किया तो ये और ज्यादा बढ़ेगा, ये ऐसे होगा ये ग्राफ। ये ग्राफ का नेचर याद रखना, काफी बच्चे ऐसे ड्रॉ करके आते हैं, गलत होगा। ठीक है, ग्राफ का नेचर देखो, पहले स्लोप इंक्रीजिंग है, फिर डिक्रीजिंग है, फिर कांस्टेंट जीरो स्लोप, फिर जीरो स्लोप, कांस्टेंट तो होगा ही ना, स्ट्रेट लाइन होगा तो कांस्टेंट होगा। ये क्या होगा, धीरे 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 बढ़ रहा है, फिर धीरे धीरे एक, एक टाइम में मैक्सिमम आ रहा है, फिर धीरे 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 घट रहा है, फिर जीरो हो गया स्लोप। ऐसी लाइन मतलब slope zero, positive slope negative slope. ठीक है, ओके। तो यहाँ पर ये इस तरह से स्टेबल क्यों हो गया, तो ध्यान देना, ये this is very important junction. ये एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर पोटेंशियल नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाता है। तो नेगेटिव बेचारा क्या कर रहा था, रोकने की पूरी कोशिश, पॉजिटिव ने बिल्कुल उल्टा किया, चलाने की कोशिश करेगा, आ जाओ सभी। ठीक है, तो पॉजिटिव क्या करेगा, तू भी आ जा, तू भी आ जा, जितने जनरेट हो रहे सब आ जाओ। तो एक पॉइंट क्या आएगा कि जैसे 500 फोटोन गिर रहे थे, 500 इलेक्ट्रॉन निकले थे, 500 के 500 खींच लिए। ठीक है, तो वो पॉइंट ये वाला जंक्शन है जहाँ पर करंट आ गया सैचुरेशन में। तो ये करंट की वैल्यू को हम क्या कहेंगे, this is saturation current. बेटा समझ में आया? अब तेरे फोटोन या तेरे फोटो इलेक्ट्रॉन ही 500 निकल रहे हैं, तो क्या तेरा करंट अभी और बढ़ेगा? Not possible. क्यों? जितने निकल रहे थे सबको तो खींच लिए, कुछ बचा ही नहीं, खींचेंगे क्या?
समझ में आया कि नहीं? जितने फोटॉन्स निकल रहे थे सबको खींच लिए, तो मेरा करंट क्या हो गया? मैक्सिमम। अगर मेरा करंट मैक्सिमम हो गया तो उस मैक्सिमम कांस्टेंट करंट को एक नाम दिया गया है, क्या? सैचुरेशन करंट, है ना। तो सैचुरेशन वर्ड आपने बहुत जगह पे यूज किया होगा, केमिस्ट्री में भी यूज किया होगा, सैचुरेटेड सॉल्यूशन मतलब कोई सॉल्यूट मिक्स होगा ही नहीं, यस और नो। तो वो एक सैचुरेशन पॉइंट आता है जहां पर कोई करंट अब आएगा ही नहीं, ठीक है। तो ये करंट से ज्यादा वैल्यू आएगी नहीं, और ये डिपेंड करती है किस पे बताओ वापस, इंटेंसिटी पर। तूने 500 का दिया तो 500 आएगा, तूने 1000 किया 1000 आएगा, तूने 2000 किया 2000 आएगा, लेकिन नेचर चेंज नहीं होगा, याद रखो नेचर चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इंटेंसिटी बढ़ाने से क्वांटिटी को फर्क पड़ता है, क्वालिटी को नहीं। मान ले कि मैंने इसी को, इसी को थोड़ा 500 था, अभी 500 की जगह पे मैंने 250 कर दिया, तो अब मेरा ग्राफ वैसा ही बनना है, ग्राफ वैसे ही बनेगा, सिर्फ सैचुरेशन करंट मेरा ये हो जाएगा। ग्राफ का नेचर सेम रहना है, जैसा इसका नेचर था वैसा इसका नेचर है, लेकिन अब क्या कम हो गया? सैचुरेशन करंट। देखो क्या स्टॉपिंग पोटेंशियल को फर्क पड़ा? नहीं। क्यों? इंसिडेंट फोटोन तो वही है, फ्रीक्वेंसी चेंज कांस्टेंट क्या है, मतलब सोर्स मेरा वही है जो था, समझ में आया? सोर्स वही है, सब कुछ सेम हो रहा है, एनर्जी एनर्जी सब सेम आ रही है, खाली नंबर ऑफ फोटॉन्स चेंज कर रहे हैं, समझ में आया? ठीक है, फाइन। तो अभी अगर बढ़ा दूंगा तो क्या होगा, मान ले 500 की जगह 750 कर दिया, तो अब यही ग्राफ यहीं से शुरू होगा, सेम नेचर फॉलो करेगा और ऊपर जाएगा ऐसे। चलो मैं इन सबको नाम दे देता हूं, let us say this was intensity I one, intensity I two and intensity I three. Can I say that intensity I three is greater than I two is greater than I one and frequency is constant, frequency is constant. तो ये पहला ग्राफ है, इसमें से बहुत सारी चीजें आपको पूछेंगे, ठीक है। पहले तो ये सब एक जगह पे मिल रहे हैं, तो तुझे एक चीज क्लियर हो जाएगी, क्या? सोर्स सेम है, सोर्स सेम है, क्योंकि स्टॉपिंग पोटेंशियल कांस्टेंट रह रहा है, स्टॉपिंग पोटेंशियल कांस्टेंट रह रहा है, मतलब सोर्स को फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सोर्स सेम आ रहा है, फाई लेकर बाकी की काइनेटिक एनर्जी सबकी सेम है, तो सबका स्टॉप करने के लिए पोटेंशियल रिक्वायर्ड है वो भी सेम है, इस वजह से स्टॉपिंग पोटेंशियल सबका सेम है, stopping potential same, source same, source same, frequency same, lambda same, photon same, energy of photon same. समझ में आया? तो इससे इसको देख के सब पता चल जाना चाहिए अपने को, ठीक है। और वेरिएशन किस में आ रहा है तीन ग्राफ का? इंटेंसिटी, क्योंकि सैचुरेशन करंट सबसे ज्यादा ग्रीन वाले में, तो इंटेंसिटी सबसे हाईएस्ट किसकी होगी? ग्रीन वाले की। सबसे लोवेस्ट किसकी है?
ठीक है। अगर अच्छा यहाँ पे है तो तीनों सेम ही, फ्रीक्वेंसी तो सेम, कलर पे मत जाना, ठीक है, वो फिर फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी नहीं तो, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ ग्राफ के लिए अलग अलग कलर्स यूज किए मैंने, फाइन, ठीक है बेटा, डन है ये, ये ग्राफ सबका डन है, आर यू श्योर? आगे बढ़े, इसी ग्राफ में एक और वेरिएशन आएगा, क्या? Constant intensity and variable frequency. मतलब मैं क्या करने वाला हूं, मैं तीन सोर्स लूंगा, कितने? थ्री सोर्स। एक टॉर्च मैं लूंगा रेड कलर की, ठीक है, दूसरी टॉर्च मान ले मैं लूंगा ऑरेंज कलर की, और तीसरी टॉर्च मैं लूंगा ब्लू कलर की, ठीक है। अब इसमें से क्या कांस्टेंट रख रहा हूं मैं? इंटेंसिटी। मान ले इसमें से 500 फोटॉन्स निकल रहे हैं, है ना, इसमें से भी 500 फोटॉन्स निकल रहे हैं और इसमें से भी 500 फोटोन निकल रहे हैं, है ना। और मेरा जो प्लेट है वो सीजियम है, सबसे सेंसिटिव, मतलब लाल कलर से भी देखा हो, ऐसा मान के चलो, ठीक है। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तीनों कैपेबल है कराने के, ये कंडीशन है, नहीं तो होगा दो ही करा रहे, तीसरे में आया ही नहीं, समझ में आया? ऐसे भी क्वेश्चन बनाते हो लोग, ठीक है, जिसमें कोई दो ही कराएंगे तीसरा नहीं कराएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तीनों फ्रीक्वेंसी है and let us assume all three frequencies are capable of photo electric effect, वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। चलिए, तो अभी हमने इंटेंसिटी कांस्टेंट कर दी 500 500 500, quality of photons are different, है ना, these photons are having very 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 high frequency, है ना, these photons are having moderate frequencies, है ना, और and these photons are having very गरीब फ्रीक्वेंसीज, ठीक है। तो एनर्जी का कंटेंट भी कम ज्यादा है तीनों में। चलिए, तो यहां पर क्या, क्या चेंज किया, क्वालिटी के क्वांटिटी, क्वालिटी चेंज होगी, ग्राफ प्लॉट करेंगे, सेम ग्राफ, कौन सा, फोटो करंट वर्सेस, ठीक है, ये हमारा एनोड पोटेंशियल पॉजिटिव तो कहेंगे, और पीछे का स्टॉपिंग पोटेंशियल या तो रिटार्डिंग पोटेंशियल, ठीक है। ये रिटार्डिंग पोटेंशियल है, लेकिन स्टॉप हम किसको कहेंगे, जहां पे स्टॉप हो रहा होगा, ठीक है। चलो अब मान लो ये वन टू थ्री, ठीक है, हाँ। अब देखना, जैसे ये रेड वाला जो है, ठीक है, उसका पहला होगा, सबसे गरीब फोटोन है, स्टॉप करने के लिए एनर्जी भी सबसे कम चाहिए, पोटेंशियल भी सबसे कम चाहिए, तो इसका ग्राफ जो है वो ऐसे होगा, ठीक है। सेकेंड वाला पकड़ते हैं, ऑरेंज वाला, यही आएगा, ठीक है। क्यों? इंटेंसिटी सेम, करंट सेम। फिर ब्लू वाला पकड़ते हैं, वो भी सेम आएगा, है ना। तो क्या मैं इसको कह सकता हूँ, if this is F one, this is F one, this is F two and this is F three. क्या आप ग्राफ देख के बता सकते हो कौन बड़ा है? F three frequency is higher because the stopping potential require is higher. तो can I say that here F three is greater than F two is greater than F one. ठीक है बेटा, डन है, फाइन। तो this is also one of the important graph. और यहाँ से हमें ये चीज पता चलती है कि no matter whatever frequency you give, if the intensity is same, if the intensity is same, then the photo current और saturation current will not change, it will remain same. वो इंटेंसिटी डिपेंडेबल है, फ्रीक्वेंसी नहीं। ये सारे क्या किया था, ये हम क्या पढ़ रहे हैं बता, experimental study of photo electric effect. तो ये एक्सपेरिमेंटल स्टडी के बाद हम बहुत सारे कंक्लूजन्स देंगे। समझ में आया कि नहीं कि भाई हाँ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देने के लिए थ्रेशोल्ड से ज्यादा होना चाहिए, इंटेंसिटी खाली इसको ही चेंज करती है, फ्रीक्वेंसी कितनी भी चेंज कर लो, इंटेंसिटी से खाली फोटो इलेक्ट्रॉन्स ही चेंज होते हैं। समझ में आया? फ्रीक्वेंसी से ये, ये चेंज होता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज होता है। तो ये सारे हम बाद में कंक्लूजन देते हैं आफ्टर एक्सपेरिमेंटली स्टडिंग एवरीथिंग। ठीक है बेटा, डन है, फाइन। चलो तो अभी आगे बढ़ते हैं कि नोट्स लिख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। पहले लिख लेते हैं ना, तो सारा इकट्ठा हो जाएगा, नहीं तो लिख नहीं पाएंगे। चलो स्टार्ट करेंगे कहां से, आइंस्टाइन्स इक्वेशन। ओके, टॉपिक डाल दो, आइंस्टाइन्स इक्वेशन। लिखा? चलो लिखो। When a photon, when a photon having energy EP, when a photon having energy EP, comma, frequency nu and wavelength lambda, and wavelength lambda incidents on, incidents on a photosensitive plate, a photosensitive plate having work function phi, having work function phi threshold frequency nu naught, threshold frequency nu naught and threshold wavelength lambda naught emits the photoelectrons, emits the photoelectrons having kinetic energy K max, having kinetic energy K max, velocity V max and momentum P max. That can stop by a stopping potential V naught, that can stopped by a stopping potential V naught, V naught full stop करो, उसमें नेक्स्ट स्टेटमेंट लिखो। According to the law of conservation of energy, according to the law of conservation of energy, Albert Einstein gave the equation stated below. अब ये इक्वेशन लिख लो, H nu is equals to phi plus K max और K max is equals to H nu minus phi. इसने एक्चुअली ये दिया था, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी एस्टिमेट की थी, ठीक है। बॉक्स कर लो इसको। Now write down this, this is for MCQ purpose, ठीक है। तो उसको आप अपने हिसाब से 36 एमसीक्यूज करके लिख लो बॉक्स करके।
जाने दो, चलो स्टॉपिंग पोटेंशियल टॉपिक डालो, मैं लिखवा रहा हूँ इसलिए। बोलो, लिखो potential that is required, potential that is required, potential that is required to stop the photoelectrons, potential that is required to stop the photoelectrons is called stopping potential, is called stopping potential. Next point लिखो इसी में, the energy required, the energy required to stop the photoelectrons is equal to EV naught, is equal to EV naught, that is exactly equal to, that is exactly equal to the maximum kinetic energy, that is exactly equal to the maximum kinetic energy of emitted electrons, photoelectrons, of emitted photoelectrons, maximum kinetic energy of emitted photoelectrons.
आप स्टॉपिंग पोटेंशियल के अंदर ये लिख सकते हो फॉर एमसीक्यू पर्पस कि E V naught is equals to K max is equals to half M V max square is equals to P max square by two M, है ना। तो काम लगेगा आपको इक्वेशन। डन। लिखो intensity of photons, intensity of photons, बस इतना ही लिखना, इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन्स। लिखो in quantum physics, in quantum physics intensity of photons means, intensity of photons means number of photons, means number of photons. Next point लिखो, when intensity of light, when intensity of light, bracket में लिखना photons, when intensity of light, bracket में लिखना photons increases, it leads to increment in, it leads to increment in number of photons, comma, emitted photoelectrons, emitted photoelectrons and photocurrent, and photocurrent. ठीक है, बस इतनी चीजें इस पर डिपेंडेबल है। ठीक है, लिखो there will be no change, next point लिखो, next point, there will be no change, no को बोल्ड करना कैपिटल में, there will be no change अंडरलाइन भी करना, there will be no change in kinetic energy, velocity, momentum and stopping potential by changing intensity, by changing intensity. इस स्टेटमेंट को ही ब्लॉक कर लो, बॉक्स में डाल दो, इस स्टेटमेंट को बॉक्स में डाल दो, हाईलाइट होना चाहिए जब भी पढ़ो कि इंटेंसिटी से ये सारी चीजें बदलती नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें टॉपिक डालो, frequency of photon and quantities that are dependent on it. Frequency of photons and quantities that are dependent on it. लिखो, when frequency of incident photons, when frequency of incident photons increases, when frequency of incident photons increases, there will be an increment in, there will be an increment in the energy of photon, which leads to increment in the kinetic energy of emitted electrons, comma maximum velocity of electrons, comma maximum momentum of electrons, And stopping potential required, and stopping potential required to stop photoelectrons, and stopping potential required to stop photoelectrons. Next point लिखो, there will be no change in, there will be no change in photocurrent, there will be no change in photocurrent by increasing, by increasing frequency, wavelength और energy of photon. No को बोल्ड करना, स्टेटमेंट को बॉक्स करो। टॉपिक डालो ग्राफ्स और उसमें पहला intensity versus photocurrent, intensity versus photocurrent. Graph draw कर लो लीनियर वाला। ग्राफ में एक्स वाई चेंज करेंगे तो भी लीनियर ही रहेगा ना, कॉमन सेंस। रहने दो, हो गया, रहने दो ना। नंबर Photo current versus stopping potential, bracket में आप एनोड पोटेंशियल भी कर सकते हैं, कैसे भी देंगे आपको, रिटार्डिंग पोटेंशियल भी बोल सकते हैं, है ना, stopping potential slash retarding potential slash anode potential, ठीक है, ये अलग-अलग नाम ही है। बेटा ग्राफ का नेचर देख लेना ध्यान से, थोड़ा कर्व करके उठाना है इसे, ठीक है, थोड़ा कर्व करके ऐसे उठाना, और यहीं से सीधा मत कर देना, थोड़ा आगे जाके सीधा होगा, है ना। ये छोटी-छोटी चीजें ध्यान रखना, क्योंकि वेराइटी ऑफ ग्राफ्स मैंने देखे हैं बच्चे ड्रॉ करते, अलग-अलग टाइप के अपने ही ग्राफ ले आते हैं। कल एक बच्चे ने ऐसे ग्राफ ड्रॉ किया था, ऐसे, मैंने बोला वाह साला जीरो पे जाते ही सैचुरेशन में चला गया, थोड़ा आगे जाके फिर सैचुरेशन में जाएगा।
हो गया बेटा, डन है? नेक्स्ट करें, बाकी है किसी का? Okay, constant intensity and variable frequency.
यस, चलिए नेक्स्ट ग्राफ की तरफ आगे बढ़ते हैं, which is a very very special very very important graph. सारे ग्राफ में से सबसे इंपॉर्टेंट ये है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस पे आएँगे, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें समझने लायक है, ठीक है। चलिए देखेंगे स्टॉपिंग पोटेंशियल वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ। सोच लो, दिमाग में क्लियर करो, frequency stopping potential, frequency stopping potential, frequency बढ़ी एनर्जी बढ़ी, एनर्जी बढ़ी, ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है, स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ाना पड़ेगा, मतलब डायरेक्ट रिलेशन है, मुझे समझ में आ रहा है। लेकिन ये जो स्ट्रेट लाइन इक्वेशन आता है, हम लोग स्ट्रेट लाइंस पढ़े हैं, y equals to m x plus c, उसके हिसाब से बहुत सारे पैरामीटर्स इसमें आएँगे, स्लोप आएगा, इंटरसेप्ट आएगा, ठीक है, और इसके बहुत सारे वर्जन हमें देखने को मिलते हैं इस ग्राफ के। फाइन, तो चलिए प्लॉट करते हैं। तो हम लोग y axis पर लेने वाले हैं stopping potential and x axis पर लेंगे फ्रीक्वेंसी, ठीक है। क्या हम कोई भी फ्रीक्वेंसी के लिए, कोई भी फ्रीक्वेंसी के लिए ये ग्राफ जीरो पर से तो स्टार्ट होने से रहा, क्योंकि कैसी भी फ्रीक्वेंसी, जीरो फ्रीक्वेंसी पे फोटो इलेक्ट्रिक तो नहीं होने वाला, और ये ग्राफ थोड़ी थोड़ी लोअर फ्रीक्वेंसी पे भी नहीं बनेगा। हाँ, ये ग्राफ आगे से कहीं से बनना स्टार्ट होगा, यहाँ से, ठीक है, और जैसे जैसे आप फिर बढ़ाओगे तो वैसे वैसे वो स्ट्रेट लाइन इस तरह से आपको देगा, ठीक है, स्ट्रेट लाइन आने वाला है, don't worry, ठीक है, क्योंकि आप देख लो स्टॉपिंग पोटेंशियल हम कह देते हैं we not और फ्रीक्वेंसी को हम कहते हैं न्यू, ठीक है। तो आइंस्टाइन अंकल का इक्वेशन क्या था, H nu is equals to phi, या हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, चलो फाई रखते हैं, phi plus E V naught, है ना। अब आप अगर ध्यान से देखो तो मेरा जो वाई एक्सिस है वो क्या है, we not, मेरा एक्स एक्सिस है वो क्या है, nu, which is frequency, right. तो अगर मैं इस ग्राफ को सेट करूँ y equal to m x plus c के हिसाब से, तो मुझे क्या मैं कह सकता हूँ, मुझे इसको y बनाना पड़ेगा, ये जो है वो मेरा y होना चाहिए, है ना, और ये जो है वो मेरा क्या होना चाहिए, एक्स। तो अगर मैं इसको सेटअप करूँ तो मैं क्या करूँगा, इसको बनाऊँगा subject, E V naught is equals to H nu minus five, और अगर थोड़ा मैं playing with equation, V naught is equals to, can I say H by E into nu minus five by E, yes और नो? क्या मैं इसको कह सकता हूँ कि ये जो आपका टर्म है that is a slope of graph, है ना? क्या मैं कह सकता हूँ this an intercept? क्या इंटरसेप्ट नेगेटिव है? यस। इसका मतलब क्या मैं ये कह सकता हूँ कि मेरा ग्राफ पीछे एक्सटेंड होकर नेगेटिव एक्सिस पे मिलेगा, यहां पर कहीं, है ना, यहां पर कहीं मिलेगा इस तरह से, यहां पर कहीं मिलेगा इस पॉइंट पे। तो ये जो मेरी वैल्यू है क्या वो माइनस फाइव बाई ई की वैल्यू होगी? यस, ठीक है। ये जो है क्या मैं कह सकता हूँ ये मेरी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है जहां से मेरा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट स्टार्ट हो रहा है, है ना। और, अ, ये मेरा स्लोप है। स्लोप को ध्यान से देखो, क्या ये स्लोप जो मैं मिलिकन अंकल की बात कर रहा था, मिलिकन ने क्या किया, अब उसको पता है कि अगर मैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट सारे मेटल की स्टडी कर लूं, सारे मेटल की स्टडी कर लूं, सबका स्लोप एक ही आएगा। क्यों? क्योंकि स्लोप बना हुआ है नेचुरल कांस्टेंट से, साला प्लैंक कांस्टेंट भी नेचुरल कांस्टेंट है। और ई आपको पता ही होगा, मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट ने उसने क्या फाइंड किया था, मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट ने उसने क्या फाइंड किया था, fundamental charge E, small E की वैल्यू फाइंड की थी। मैं थोड़ा इंसाइट आपको दे देता हूँ ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट की, नहीं पता ना आप लोग को, चलो देख लो, दो मिनट में देख लो। For example Millikan oil drop experiment उन्होंने क्या किया था, छोटा सा आप देख लो कि यहां से एक होल था और ऑयल के ड्रॉप्स गिरा रहे थे, ठीक है, और यहाँ पे उन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड को सेट की थी ऐसे, ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड को सेट की थी, फाइन। नीचे नेगेटिव था, ऊपर पॉजिटिव था, इस तरह से सेट की थी। And electric field always starts from positive and at negative, कुछ ऐसे था। और यहां से ऑयल ड्रॉप्स गिर रहे थे, जब ऑयल ड्रॉप गिर रहे थे उन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेट की और यहां से एक्सरेज दिए इसको। जैसे इसको एक्सरेज दिए, हुआ क्या, यहां से इलेक्ट्रॉन निकल गए कुछ कुछ ड्रॉप में से। मान ले किसी ड्रॉप में से एक इलेक्ट्रॉन निकला, किसी में से दो निकला, किसी में से तीन निकला, तो कोई एक इलेक्ट्रॉन ऐसा था, कोई एक ड्रॉप ऐसा था जो ड्रॉप यहां पर एग्जैक्टली बैलेंस हो रहा था। बैलेंस हो रहा था मतलब बैलेंसिंग इक्वेशन आप लगाओ, इसको नीचे एमजी लग रहा होगा और ऊपर जो इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स दे रही होगी क्यूई, क्योंकि ये एक्सेस चार्ज इलेक्ट्रॉन निकलने की वजह से पॉजिटिव आ गया। अरे समझ में आया कि नहीं? ठीक है, तो ये बैलेंस हो रहा था। I think electron remove किया, पॉजिटिव होना चाहिए ना, तो पॉजिटिव है तो इसकी फील्ड उल्टी आएगी ऐसे, ठीक है, क्योंकि नीचे पॉजिटिव आएगा ना तभी तो पॉजिटिव चार्ज को पॉजिटिव चार्ज रिपेल करेगा ना, तो नीचे पॉजिटिव ही होना चाहिए, यहाँ पर पॉजिटिव होना चाहिए, तभी ये इलेक्ट्रॉन निकलने से ये क्या हो गया, पॉजिटिव। तो पॉजिटिव पॉजिटिव को क्या करेगा, रिपेल। तो ऊपर धक्का मार के रख रहा था ये, क्योंकि ये धक्का मार के रख रहा था, ये बैलेंसिंग हो रहा था, तो हम एनएलएम सिंपल इक्विलिब्रियम के अगर इक्वेशन लगाए तो M G is equals to क्या आएगा, क्यू ई। तो उसने हर बार अलग-अलग ड्रॉप को गिराया, अलग-अलग फील्ड सेट की और अलग-अलग चार्ज की वैल्यूज निकाली। तो सरप्राइजिंग इक्वेशन मिले, हर बार उसकी चार्ज की वैल्यू कुछ ऐसे आ रही थी, three point two into ten power minus nineteen, four point eight into ten power minus nineteen, फिर एक बार आई उसकी eight point nought into ten power minus nineteen, फिर एक, एक बार उसकी आई, आ, सिक्स के table, six point four into sixteen का टेबल आ रहा था। समझा? तो उसको पता चला अच्छा ये सब का कॉमन मल्टीपल क्या है, one point six into ten power minus nineteen, ये भी आया था एक बार। तो पता चला अच्छा लोवेस्ट वैल्यू ऑफ चार्ज क्या आ रही है, one point six into ten power minus nineteen, तो ये तो फंडामेंटल चार्ज हो गया and that is a natural constant. तो अंकल के जेब में क्या था, इसकी वैल्यू, वो निकल पड़े उसको गलत प्रूव करने कि मैं तो भाई क्लियर हूँ, ई की वैल्यू तो इतनी है। अब साला जो तेरा एच बाई ई की वैल्यू जो तेरी आ रही है एक्सपेरिमेंटली ग्राफ प्लॉट करके, उसमें से मैं एच निकालूँगा, तेरी एक्स वैल्यू जो भी आई उससे मैं मेरी ई को मल्टीप्लाई करूँगा, तो क्या आना चाहिए, प्लैंक कांस्टेंट। तो प्लैंक कांस्टेंट आ गया। तो करने क्या चला था, गलत प्रूव करने, कर क्या दिया, सही प्रूव। समझ में आया कि नहीं? और आप खुद सोच लो, यहाँ पर ये आप किसी के लिए भी बना लो, you plot this equation, you plot this graph for any metal, metal A, metal B, metal C, slope remains constant. और इसका क्वेश्चन पीवाईक्यूज आप देखो कि जेई में आ चुका है। क्या बहुत सारे ग्राफ देंगे, किसी ग्राफ को ऐसे बनाएँगे, समझ में आया? आपको क्या ध्यान रखना है, ग्राफ का स्लोप चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि ग्राफ का स्लोप बेस्ड है किस पे, नेचुरल कांस्टेंट जो फिक्स है। अगर तू सोच एच की वैल्यू फिक्स है, ई की वैल्यू फिक्स है, तो एच बाई फिक्स हुआ ना, उसकी वैल्यू फिक्स ही आनी है। समझ में आया कि नहीं? तो आप कोई भी मेटल ले लो, फॉर एग्जाम्पल हम दूसरा कोई मेटल लेते हैं मान लो जिसका ग्राफ यहाँ से स्टार्ट, तो ये पैरेलल ही होना चाहिए और ये पीछे यहाँ पर कहीं मिलेगा। आप तीसरा कोई ले लो मेटल, ये मेटल ले लो यहाँ पे, ठीक है, तो ये भी पैरेलल ही होना चाहिए, ये पीछे यहाँ पर कहीं मिलेगा, ठीक है। This theta should be same for everyone, ठीक है। <coughs> इनके सबके थीटास क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। समझ में आया? ठीक है, तो ये इंटरसेप्ट मतलब आप ग्राफ के साथ प्ले करेंगे। समझ में आया? आपको एक चीज दिमाग में क्लियर रखनी है कि कोई भी मेटल ले लो, metal A, metal B, metal C, slope of graph remains constant. Let's say this is metal A, this is metal B, this is metal C. तो इसकी वैल्यू निकालो कितनी आएगी, 6.626, divided by क्या रे, निकालो, कैलकुलेट करके बताओ, मेरे को एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए, प्रिसाइज वैल्यू। कितना आ रहा है? Six point six two six by कितना आ रहा है? Four point into ten power into ten power minus fifteen unit. What's unit of Planck constant? Joule second, joule second ना, एंड दिस इज कूलम, तो joule second पर coulomb, this is the unit of this, right? ठीक है, तो ये सारी चीजें हमें पता चली इससे, और ये ग्राफ के बहुत ही सारे डिपेंडेबल्स दूसरे भी है जो हम कर सकते हैं। ठीक है, इसको हम वेराइटी के, वेराइटी के तरीके से हम इसको फाइंड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको we not हटा दूं, ई we not हटा दूं, आप खुद सोचो ना मेरे पास कितने सारे इक्वेशन है, क्या खेल सकता हूं कि नहीं इक्वेशन से? यस, मेरे पास मस्त इक्वेशन है ना, कितने सारे इक्वेशन है, कितने सारे ग्राफ बना सकता हूं मैं, सोचो सारे स्ट्रेट लाइन बनेंगे, क्यों? इंटरसेप्ट मेरा फिक्स है, फाइव, फाइव फिक्स है ना, अब मैं इसको कुछ भी बना दूं। अब आप तो खेल सकते हो ना, छत्तीस ग्राफ बना सकते हो, समझ में आया कि नहीं? छत्तीस वैल्यूज थी, छत्तीस एमसीक्यूज थे, तो छत्तीस ग्राफ नहीं हो सकते? हो सकते हैं ना। Play with the equations, I had given you one, you can play with any equation. ठीक है, अब कुछ भी बोल दिया, मान ले कुछ भी बना दिया उसने, कोई एक इक्वेशन लेते, चलो कोई एक इक्वेशन पकड़ते इनमें से, इनमें से कोई भी एक इक्वेशन पकड़ते हैं, मान ले चल हम लेते हैं H C by lambda is equals to H C by lambda naught plus, plus P max square by two M. ठीक है, चल अब P max square versus one by lambda का ग्राफ चाहिए, समझ में आया? तो y equal to M x plus C करूंगा मैं, ठीक है, सब्जेक्ट बनाऊंगा इसको, मान ले P max square by two M is, is equals to H C by lambda minus H C by lambda naught, ये सब तो फिक्स ही है। ठीक है, अब मैं इसको अकेला करूंगा, है ना, यहां से टू एम निकालूंगा, टू एम निकाल के यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा टू एम, ठीक है, यहाँ से मल्टीप्लाई करूंगा क्या, टू एम, और ये, ये जो है ये मेरा क्या हो गया, y, है ना, पी मैक्स स्क्वायर मेरा y हो गया, मेरा x क्या हो गया, वन अपॉन लेमड़ा, तो मेरा स्लोप क्या हो गया? Two M H C. बेटा समझ में आया कि नहीं? क्या मेरा स्लोप कांस्टेंट है? देख लो, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन फिक्स है, nine point one into ten power minus thirty. That is also one of the fundamental constant, natural constant, ऊपर वाले ने बनाया। Nine point one into ten power. क्या मेरा एच फिक्स है? क्या स्पीड ऑफ लाइट फिक्स है? Are those all natural constant? Yes. Will slope remain constant? It will definitely. बेटा समझ में आया? छत्तीस ग्राफ बना सकते हो, thirty six graph, take any one. साला छत्तीस क्वेश्चन हो गए, ग्राफिकल क्वेश्चन हो गए। क्लियर? क्या मैं छत्तीस ग्राफ एक्सपेक्ट कर सकता हूँ नेक्स्ट क्लास में आप बना क्या होगे? वो नहीं, कौन बोल रहा है? <laughs> All thirty six graphs I want. Let's see, I want slopes and intercept of all graphs. This is the activity. ठीक है, हाँ चलो ईपी छोड़ देना, ईपी वाला छोड़ दो, चलो मेरे को ये इनके तो बना के दो। फ्रीक्वेंसी एंड वन बाय lambda को एक्स ले लेना और उसके बना के देना, ठीक है, डन। चलो ट्वेंटी फोर ग्राफ्स तो बना देना, एक बारह छोड़ दिया, ठीक है बेटा, डन है। This is homework, official homework, ठीक है। चलिए अभी लिख लेते इसको अच्छे से। यस, टाइटल डालो, चलो, the graph of stopping potential versus frequency. Yes, लिख लो इसको ऐसे ही।
हो गया? हो गया बेटा, डन है? एनीवन रिमेनिंग? जाने दो। हो गया बेटा, डन है सबका? चलो ये नहीं लिखोगे चलेगा, ठीक है। हाँ अभी दस, अ, देखो ये जो हमने पीछे ग्राफ ड्रॉ किया उसके बारे में ये दो पॉइंट्स देख लो। The graph shows that the stopping potential varies linearly with the frequency of incident radiation and there exists a certain minimum cutoff frequency for which the stopping potential is zero. अब ये ग्राफ के ऊपर से हमें इतने चीजें पता चली, मतलब क्या कहते हैं, कंक्लूजन्स। तो this is a conclusion from this graph जो हमने अभी ड्रॉ किया। तो लिख लो the conclusions from the above graph, conclusions from the above graph. हमने तो बहुत सारे कंक्लूजन निकाल लिए।
ये छोटे छोटे दो कंक्लूजन है, वो लिख लो। इस स्टेटमेंट का मतलब समझाना, किसकी बात हो रही है? थ्रेशोल्ड की। ठीक है, थ्रेशोल्ड से निकलने वाला इलेक्ट्रॉन जीरो काइनेटिक एनर्जी वाला होता है, वो भाग ही नहीं रहे तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है ना स्टॉपिंग पोटेंशियल की, समझ में आया कि नहीं? तो वहाँ से ग्राफ शुरू होता है, इसे थोड़ा बड़ा ग्राफ ऊपर जाएगा, ऐसे लीनियर वेरिएशन करेगा। इस पर से एमसीक्यू भी आ सकता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है। ये second statement is very important कि ऐसी कौन सी फ्रीक्वेंसी है जिसके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल जीरो है, घुमा के पूछो, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, समझ में आया? ठीक है, तो इस पर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है। जाने दो, चलिए बोलना हो गया बेटा, चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। समरी ऑफ एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशंस। तो, अ, पहले ऑब्जर्वेशन से हमें क्या पता चला? पहले ग्राफ से, पहले ग्राफ से क्या पता चला? ग्राफ वन से बोलो, intensity photo electric current is directly proportional. पहले मुर्गी आई कि अंडा? <laughs> Photo electric current is directly proportional to proportional to intensity. ये पहला, ये पहली चीज पता चली है ना। सेकेंड, सेकेंड एक्सपेरिमेंट क्या था, किसका वर्सेस किसका था? तो उसमें एक सैचुरेशन करंट किस पे डिपेंड कर रहा था? Intensity. Saturation current depends on intensity. Saturation current varies with intensity, it is independent of frequency. तो हमने ये चीज पता करी कि भाई saturation current varies with intensity while stopping potential, stopping potential depends on, ये हमने दो ग्राफ प्लॉट किए थे, डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी। ठीक है। थर्ड, थर्ड ग्राफ जो अपना वो वाला था स्लोप वाला, उसके तो दो पॉइंट्स हमने लिख लिए, बट वहाँ से हमें एक और चीज पता चली थी कि there should be a minimum value of frequency of photon for which, for which नहीं, below which photoelectric effect does not occur. ठीक है, इसके नीचे कोई भी फ्रीक्वेंसी पर फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं होगी। तो ये सारी बातें जितनी तुम्हें याद आती है, अगर ये क्वेश्चन पूछता है कोई भी एग्जाम में फॉर्मेट में कि भाई एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन तुझे क्या क्या पता चला, तो दिमाग में ग्राफ क्लिक होने चाहिए। ग्राफ से मु-, रटना नहीं है कुछ भी, ग्राफ से मुझे क्या पता चला था लिख दो अपने लैंग्वेज में। ठीक है, वो पॉइंट्स दिमाग में फिक्स होने चाहिए। ठीक है ना। और बाकी तो हमें पता है इंटेंसिटी से क्या वेरिएशन आ रहा है, उससे क्या आ रहा है, लेकिन भाई मुझे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मोटा मोटा इतना पता चल रहा है कि साला एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी देना पड़ेगा, उसके अलावा होने वाला नहीं है। होगा, इंटेंसिटी बढ़ाऊँगा करंट बढ़ेगा, सैचुरेशन करंट बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाऊँगा स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ाएगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, वेलोसिटी बढ़ेगी, मोमेंटम बढ़ेगा, सारी चीज़ें बढ़ेगी। ठीक है, वो मुझे इतनी चीज़ें पता है। आप तीन चार पॉइंट्स, सात आठ पॉइंट्स बना के भी लिख सकते हो, it's all up to you. ठीक है, मैंने आपको वेरिएशन सारे बता दिए, फाइन। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है concept of power and number of photons emitted per unit time. देखो अभी क्वांटम फिजिक्स के अंदर एनर्जी का फॉर्मूला कुछ ऐसे दिया था कि भाई energy E is equals to N into H nu होता है।
N is number of photons and h nu, समझ में, that is the energy of one photon, energy of one photon, ठीक है। ऐसे टोटल एनर्जी में तो क्वांटाइज्ड, here energy is quantized. वहां पे चार्ज क्वांटाइज्ड था Q equal to कौन ही, N E, Q equal to N E. तो N क्या था, नंबर ऑफ चार्जेस, E क्या था, फंडामेंटल चार्ज। तो यहां पर वैसे ही N क्या है, number of photons, H nu क्या है, एनर्जी ऑफ वन फोटोन। अच्छा, अगर मैं इसको डिवाइड बाय टाइम करता हूं तो क्या ये डिवाइड बाय टाइम हो जाएगा? Energy upon time is power, इसको हम कैपिटल एन कह देते हैं और इसको एनर्जी ऑफ वन फोटोन कह देते हैं। तो P equal to N E, ठीक है। But what is N? Capital N क्या है? Yes, number of photons per unit time. And what is this? Energy of one photon. Energy of one photon. What is P? This is power. तो इसके भी पेट भर के क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। Very very simple question. N, N को एस्टिमेट करने का पूछेंगे तो आप एन को सब्जेक्ट बना लेना, है ना, मिल जाएगा power divided by E, that is power divided by H nu, that is power divided by H C by lambda, ठीक है, लिख लो। समरी बाकी है, हाँ लिख लो तीन पॉइंट्स। Does not occur.
हो गया बेटा, डन है, चलो गुड, नेक्स्ट करो, है ना दोनों।
हो गया, आगे बढ़े। चलो first question, monochromatic light. What do mean monochromatic? Mono मतलब एक, क्रोम मतलब कलर, मोनोक्रोमेटिक मतलब एक कलर, मतलब एक ही एनर्जी के फोटॉन्स आ रहे हैं, उसमें कुछ भी मिक्स नहीं है। समझ में आया? जब भी मोनोक्रोमेटिक आता है मतलब सिंगल फ्रीक्वेंसी लाइट, ठीक है, सारे फोटॉन्स की एनर्जी कैसी होगी? सेम। तो monochromatic light of frequency, what is given to you? Frequency nu, let's say frequency nu is given to us, ठीक है, कितनी है? Six into ten power minus नहीं आएगा बेटा, प्लस आएगा, फोर्टीन हर्ट्ज। ये पावर इंडिकेट करता है। Is produced by laser, the power emitted is two into ten power minus three watt. Power दे दिया two into ten power minus three watt. What is the energy of photon in light beam? तो पहले तो एनर्जी निकालनी है, तो E equals to H nu, क्योंकि सीधी फ्रीक्वेंसी दे दी है, तो six point six two six into ten power minus thirty four into six into ten power fourteen. बताओ क्या आएगा, कैलकुलेट करके बताओ। थर्टी नाइन पॉइंट इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी जूल, ठीक है। ईवी में कन्वर्ट करना है, क्या करेंगे? ईवी में कन्वर्ट कैसे करेंगे? Divide by one point six into ten power, चलो कर लेते हैं। कन्वर्टिंग इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो आपका आंसर आएगा यहाँ पे कितना आ रहा है? Thirty nine point seven five six into ten power minus twenty by one point six into ten power minus nine. कितना आ रहा है बेटा? Two point four eight four electron volt. पता है ना, बहुत छोटा यूनिट है इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी का। अब भी what is the energy of photon light beam, how many photons per second on an average are emitted by, तो P equal to N into EP। तो आपका जो N आएगा वो कितना होगा? Power upon energy of one photon, क्योंकि पावर वॉट में है तो मैं एनर्जी जूल में रखूंगा, मैं सारी चीजें एसआई में रखूंगा, ठीक है। तो पावर मेरा कितना दिया बेटा बोलो, two into ten power minus three divided by energy मेरी जूल में जो आई थी वो रखो। So can I say it's, uh, zero point three nine seven into ten power minus eighteen. Calculate करो चलो, फाइव पॉइंट इंटू टेन की पावर फिफ्टीन। यूनिट क्या लिखोगे? फोटॉन्स पर सेकेंड। लिख लो फटाफट, चलो। इलस्ट्रेशन वन है एनसीईआरटी का, एग्जाम्पल वन। तीन एग्जाम्पल है I think और तेरह क्वेश्चन है। इसको फिनिश कर देते फिर आराम से मॉड्यूल सॉल्व करेंगे मस्त शांति से, ताकि फर्स्ट अप्रैल का काम खत्म। एएलटी है ना, फर्स्ट अप्रैल को एएलटी है ना, बस तो एनसीईआरटी निपट जाएगी। अभी एक ही लेक्चर का काम बाकी है। अब एक लेक्चर में तो मैं सारे एग्जाम ये एक्सरसाइज पूरी निपटा दूंगा इसमें, खत्म। फिर आराम से मॉड्यूल पीवाईक्यूज करेंगे मस्त, एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स करके फिर पीवाईक्यू करेंगे, है ना। हम्म, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ओवर है, अभी पार्टिकल नेचर बाकी है, वो जो डी ब्रोगलीज इक्वेशन है ना वो बाकी है, डी ब्रॉय। अभी एक और सेशन जाएगा टू आवर्स वाला अपना, फिर हो जाएगा कंप्लीट। उसके बाद नेक्स्ट सेशन में, फोर्थ सेशन में हम लोग module exclusively extra topic start करेंगे उसके, ठीक है ना। वो छोटा सा ही पार्ट है, डी ब्रॉय वाला छोटा सा ही पार्ट, मैटर वेव्स। मतलब ऑलमोस्ट तुम्हारा ये फिनिश हो गया, seventy five percent of chapter is done, ये photo electric effect is done. हो गया बेटा, डन है, जाऊन देव, यस। चलो next question, the work function of caesium is two point one four EV. बेटा क्या दिया वन फाइव गिवन है, कितना है two point one four EV. Find the threshold frequency for caesium. तो आपके पास अगर ये है तो फ्रीक्वेंसी तो आनी है हर्ट्ज में, ये एनर्जी चलेगी नहीं क्योंकि हर्ट्ज ऐसा यूनिट है, मुझे एनर्जी जूल में चाहिए होगी। तो आपको सबसे पहले इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा जूल में, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय 1.6 इंटू, तो 2.14 इंटू 1.6 इंटू टेन पावर Minus nineteen, कितना आ रहा है बताओ,
Minus nine.
Three point four two four into ten power minus nineteen joule. अब हमें फाइंड करना है, इसको कंपेयर करेंगे किसके साथ? H nu. So E equals to H nu. So from this nu is equals to E by H. E की वैल्यू हमारी आ गई three point four two four into ten power minus nineteen upon H है six point six two six into ten power minus thirty four. बताइए क्या आ रहा है?
Five point one six seven.
Five point
One six seven.
one six seven into ten raise to fourteen hertz.
Ten raised to fourteen.
याद रखना इसकी पावर ज्यादा आएगी हमेशा फ्रीक्वेंसी की, क्योंकि वो गीगा हर्ट्ज ऐसे में होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा हाई हर्ट्ज होती है उसकी लाइट के, ठीक है। तो याद रखना फोर्टीन फिफ्टीन के इसमें ही आएगा, ऑर्डर में आएगा। This is correct answer. Next है the wavelength of incident light if photo current is brought to zero by stopping potential of zero point six zero volt. तो इंसिडेंट लाइट का वेवलेंथ क्या होगा if photo current is brought to zero by stopping potential of point six zero volt. देखो अब वो थर्टी सिक्स क्या गिवन है, ठीक है, यस, ये फ्रीक्वेंसी मिली, ये, ये कौन सी फ्रीक्वेंसी है, ये थ्रेशोल्ड है, लेकिन मैं एम, अ, वो कितना, मेरा फाइव इतना है, मैं क्या कितना कर रहा हूँ, इंसिडेंट कितना कर रहा हूँ, मतलब मेरे को वो वाला फर्स्ट टर्म फाइंड करना है, वो तीन टर्म याद करो, उसमें से फर्स्ट टर्म फाइंड करना है, मतलब एच सी बाई लेमड़ा मेरे को यहाँ पे लेना पड़ेगा। अरे यस और no, that is equals to can I से फाइव प्लस ई वी नॉट, हो गया काम, ठीक है। अननोन क्या है, लेमड़ा अननोन है, ठीक है। अभी देखो एक चीज आपको ये एच सी की बताता हूँ, वन टू का four zero electron volt nanometre upon lambda in nanometre, पता है ना, ये, ये शॉर्टकट फॉर्मूला है, that is this. ये कितना है, five two point one four electron volt plus, अब वोल्टेज जितना दे उतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा, पॉइंट सिक्स वोल्ट है तो point six electron volt, point six volt है तो एनर्जी कितनी होगी, पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो ये हो गया तेरा जीरो पॉइंट सिक्स ईवी। करो ऐड, कितना होगा ये टू पॉइंट सेवन फोर है ना, two point seven four, that is two point seven four EV. अब इसको और इसको हम कंपेयर करेंगे, ईवी ईवी गेले, ठीक है, तो कंपेयर करेंगे हम यहाँ पे, तो कंपेयर करेंगे क्या मिलेगा, सी वन टू का four zero electron volt nanometre by two point seven four electron volt is lambda, EV EV गेले, one two four zero by two point seven four आ गया answer, four fifty two point five nanometre, this your lambda, ठीक है, लिख लो चलो, यूजिंग आइंस्टाइन्स इक्वेशन, ये सब ऐसे कमेंट्री करना है इसमें।
Using Einstein's equation of photoelectric effect, ये इक्वेशन लाए और यहाँ से ऐसे किया हमने। हम्म, क्या हम कोई और इक्वेशन यूज कर सकते थे? तेरे पास ये क्या है? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट, तो यहाँ पर तू एच न्यू नॉट भी लिख सकता था, लेकिन वहाँ पे वापस एच को घुसाना पड़ता, तो मैंने फाइव रहने दिया ताकि इलेक्ट्रॉन वोल्ट में रहे। समझ में आया? और एच सी की वैल्यू याद रखना, वन टू का four zero electron volt nanometre, unit याद रखना। तो काफी इसमें एंगस्ट्रॉम में भी दिया हुआ है, ठीक है, तो काफी बच्चे एंगस्ट्रॉम में भी इसे याद रखते हैं, लेकिन मुझे सबसे कंफर्टेबल लगता है वन टू का four zero electron volt nanometre, ठीक है। चलो चलो बेटा डन है। Find the maximum frequency and minimum wavelength of X-ray produced by 30 kilo volt, 30 kilo volt से एक्सिलरेट किया गया इलेक्ट्रॉन अगर कोई एक्सरे निकालेगा, because you know the process of, uh, making X-rays. X-rays हम कैसे निकालते, कैसे बनाते, कैसे प्रोड्यूस करते, तो हम हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स को इंसिडेंट करते, तो वो बहुत ही जो भी मेटल होता है जिसके ऊपर इंसिडेंट होता है उसके एकदम अंदर वाले इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देता है, तो वो पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी जब अब्जॉर्ब हो जाती है, है ना, तब वो इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करता है, और जो इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन अगर वो एग्जैक्टली उतनी एनर्जी का हुआ तो वो ट्रांजिशन का जो गैप होगा उसके जितने ही एनर्जी का रेडिएशन बाहर आएगा, जिसको हम एक्सरे कहते हैं। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन की पूरे के पूरी एनर्जी अब्जॉर्ब हुई और उसकी वजह से जो फोटोन बाहर आया, तो फोटोन की एनर्जी भी किसके जितनी होगी, इलेक्ट्रॉन के एनर्जी के जितनी। तो कुछ नहीं करना, एच न्यू जो होता है उसको इसकी थर्टी केवी, थर्टी केवी इज वोल्टेज, लेकिन अगर एनर्जी फाइंड करनी हो तो ई इंटू we से मिलेगी, तो ये है तेरा one point six into ten power minus nineteen और वोल्टेज है तेरा थर्टी इंटू टेन पावर थ्री, तो सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, into ten power minus sixteen, क्या आएगा ये? जूल। फाइन, इसको यहाँ पर अगर हम कंपेयर करें forty eight into ten power minus sixteen joule, तो तेरे को न्यू मिल जाएगा यहाँ पे forty eight into ten power minus sixteen divided by six point six two five और six into ten power minus thirty four, बता कितना आएगा?
Seven point two four
seven point into plus आएगा टेन टू पावर एटीन। देखो ये हाई एनर्जी एक्सरे है भाई, ठीक है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी भी ज्यादा आ रही है, ठीक है। क्या आएगा आंसर? हर्ट्ज। अब क्या पूछा है? लैम्बडा कितनी है? मिनिमम वेवलेंथ निकाल लो, तो lambda is equals to C by F, F equal to C by lambda, तो lambda equals to C by F. C कितना है? Three into ten power eight divide by seven point two four four into ten power eighteen, बताओ क्या आएगा?
four point one four into ten की power minus eleven.
Four point one four into ten की पावर माइनस इलेवन मीटर, ठीक है, ये आंसर आ गया। इसको नैनो एंगस्ट्रॉम में जो कन्वर्ट करना है कर सकते हैं, ठीक है बेटा, डन है। ओके, तो ये एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है, एनसीईआरटी एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ तक रखते हैं, टाइम्स अप। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आगे के सारे क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे और पार्टिकल नेचर डी ब्रॉय के इक्वेशंस देखेंगे, ठीक है। हाँ, नैनो एंगस्ट्रॉम जहाँ कन्वर्ट करना है कर सकते हैं। चलो कॉपी कर लो, फिर करते हैं।